इन दिनों बाइक चोड़ गिरों के सदस्य लगातार बाइक की चोड़ी पर पुलीस की नाग में दम कर रखा है आपको बता दी वही इस चोड़ी की घटना से लोगों में भै का महौल बना हुआ है बाहन मालिक अपनी गारियों को बाहर लगाने से अब कत्रा आने लगे है ऐसे में पट्टा पुलीस चोड़ों की धरपकर करने में जुट गई है सदन वहन चेहिन अभियान और श्वापे मारी कर चोड़ों की गिरफतारी करने में लगी है जब बाइक चोड़ी की घटना बढ़ने लगा पुलीस पर सवाल खरा होनी लगा तो इस बीच चोड़ों की पुलीस ने बाइक चोड़ी की युवा को गिरफतार किया है जो कि रानी पूरी इलाकी का रहने वाला बताया चौता है इसके साथ ही तीन मोटर साइकल को भी बढ़ा मत कर लिया गया है बताते चले के बीते गुरुबार को चौक थाना चेतर के सांक भरी कॉमप्लेक्स में मोर्चा रोड इलाके से बाइक की चोड़ी हुई थी जहां पीरिदों ने लिखित आवेदन थाना में दर्ज कराया था वहीं मोर्चा रोड इलाके से बाइक चोड़ी की पूरी वार्दा जो है वहां लगे सिसी टीवी कैमरी में क्याद हो गई जिसके बाद पुलीस जुआच में जुड़ गई है हलाके चोग थाने की पुलीस ने मोटर साइकल के साथ यूवक को गिरफतार कर लिया है और आगे की कारवाई में जुड़ गई है निदी सिंग के साथ न्यूस क्राइम 24 की रिपोर्ट पर पर नहीं कि ब्रामत करने के प्रहस के जा रहें हैं अब बशन्दरवादा के रहने वाले हैं और चौक आये थे अपना सागंब्री प्लेश्ट पर लगाए थे और बाइक लगा के से चौक पर काम से पर स्कूर्प काम से और उसके बाद करीब 15-20 मिन बाद हम वापस यह पर आएं तो यहां पर मेरा बाइक नहीं था अच्छा कॉन सी बाइक थी थी मेरी और 860 बाइक का नमबर था और उसके बाद फेर हम वापस यहां पर लोटीं लोग का कैमरा भी लगा हुआ है लेकिन कैमरा में भी पक पदा नहीं चल पाया है नूदी कैमरा में कुछ गिच लिचे से कारण कैमरा में पूटेज नहीं आ पाया है तो उस कारण हम बाइक नहीं मिल पाया है कि तू आज ही मिलें दॉक्टर ब्रिच्स होमियोपैथिक लिनेक बीसी जर्मन होमियोपैथिक भवन ब्रिच गली बिसकोमान कॉलनी पटना